नमस्कार दोस्तों, आज 9 तारीख और आज के जो करंट अफेयर टॉपिक रहेंगे काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाले हैं। उसके अंदर सबसे पहले हम क्या देखेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने अपना फैसला रिजर्व कर लिया जल्लीकट्टू के बारे में, ठीक है। तो जल्लीकट्टू क्या है, इसकी पूरी हिस्ट्री को पढ़ेंगे, साथ ही साथ हनी बी मिशन को पढ़ेंगे और रणजी ट्रॉफी अभी चल रही है तो इसका हिस्ट्री वगैरह क्या है तो पूरा देखेंगे। और माली पर्वत बॉक्साइट माइनिंग लीज जो है ना, इसके ऊपर भी प्रोटेस्ट चल रहा है, तो कहाँ पे चल रहा है, INDIA के अंदर कितनी क्वांटिटी के अंदर बॉक्साइट है, वर्ल्ड के अंदर कितनी है, कौन सा टॉप प्रोड्यूसर है, तो सारा का सारा यहाँ पे हम अभी स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहला टॉपिक रहेगा हनी मिशन के बारे में। तो ये है हनी बी के बॉक्सेस जहाँ पे इनका मधुमक्खी पालन होता है। तो देखते हैं अभी क्या न्यूज़ है। अंडर द हनी मिशन 1,75,000 बी बॉक्सेस को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है by Khadi and village industry commission के द्वारा, ठीक है। ये उन्हीं लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करवाए गए हैं जिनको गवर्नमेंट ने ट्रेनिंग दी थी। कितने लोगों को ट्रेनिंग दी थी? करीबन 17,500 लोगों को। 17,500 लोगों को 1,75,000 बॉक्सेस डिस्ट्रीब्यूट किए गए। As per national horticulture board NHB के द्वारा क्या बताया गया है कि उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, पंजाब, बिहार, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश एंड कर्नाटका, ये वो 10 सबसे ज़्यादा हनी प्रोड्यूस करने वाली स्टेट है 2021 और 22 की। अब देखते हैं व्हाट इज़ हनी मिशन. इसको 2017 में लॉन्च किया गया था in line with sweet revolution के चक्कर में। Under the mission KVIC, KVIC क्या है? Khadi and village industry commission. KVIC काम करती है किसके अंडर में? एमएसएमई के अंडर में, ministry of micro small and medium enterprises, जो प्रोवाइड करती है फार्मर्स और बी कीपर्स को ट्रेनिंग प्रोवाइड करती है कि भाई आपको कैसे हनी बी की कॉलोनीज़ को एग्जामिन करना है, उनको कैसे लगाना है, कैसे आइडेंटिफाई करना है, मैनेज करना है बी एनिमीज़ कौन कौन से, कि भाई मधुमक्खियों को ख़त्म करने वाली बीमारियां और उसके दुश्मन कौन कौन से और उनसे बीज को कैसे बचाना है, ठीक है, पूरे सीज़न में। साथ ही साथ हनी को कैसे एक्सट्रैक्ट करना है और उसके वैक्स को कैसे प्योरीफाई करना है, तो इन सब चीज़ों की यहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है। What is sweet revolution? ये एम्बिशियस इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ INDIA का, जहाँ पे वो किस चीज़ को प्रमोट करते हैं, एपीकल्चर, मधुमक्खी पालन को प्रमोट करते हैं, और इसको किस नाम से भी जाना जाता है, बी कीपिंग के नाम से भी। To provide a booster shot to sweet revolution, the government launch the national bee keeping and honey mission in 2020। तो स्वीट रिवोल्यूशन को बूस्टर प्रोवाइड करने के लिए, इसको और तेज़ी से चलाने के लिए गवर्नमेंट ने एक और स्कीम लॉन्च की थी जिसका नाम क्या था, national bee keeping and honey mission. 2020 के अंदर इसको लॉन्च किया गया था। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम थी जो किसके अंडर में आती थी, ministry of agriculture and farmer welfare के अंडर में आती थी।
जो कि पार्ट था हमारा आत्मनिर्भर भारत स्कीम का। हम नहीं चाहते कि हम बाहर से हनी को भी इंपोर्ट करें, जबकि हमारी कंट्री की खुद की इतनी बड़ी एफिशिएंसी है इसको प्रोड्यूस करने की। तो उससे क्या है ना, अगर हम ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे तो हमको बाहर से इंपोर्ट कराने की ज़रूरत नहीं रहेगी और उसके उपलक्ष्य में भुगतान करने की भी ज़रूरत नहीं रहेगी। तो यहाँ पे हमारा डबल फ़ायदा हो जाता है और उस इंपोर्ट कराने की बजाय हम यहाँ से एक्सपोर्ट कराना बेहतर समझेंगे। अब इसकी एम क्या है? It accelerate the production of good quality of honey. यहाँ पे हाई क्वालिटी ऑफ हनी को प्रोड्यूस करने की बात की गई है। साथ ही साथ उसके और भी अदर रिलेटेड प्रोडक्ट्स जो बच जाते हैं, वैक्स जो बच बच जाता है, तो उसके भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ हैं। लाइक उनके क्या क्या यूज़ होते हैं, देखो एपीकल्चर के अंदर जो बाई प्रोडक्ट्स होते हैं उससे हम रॉयल जेली बना सकते हैं, बी वैक्स, पोलन्स, है ना, ये सब यूज़ होते हैं किसके अंदर, डिफरेंट सेक्टर्स के अंदर, लाइक फार्मास्यूटिकल हो गया, food, beverages, beauty and other products के अंदर हम इनका यूज़ करते हैं। What is K V I C? K V I C क्या है? ठीक है, के वी आई सी एक स्टैचूटरी बॉडी है जिसको एस्टेब्लिश किया गया था under Khadi and village industry commission act 1956 के अंदर में। The K V I C is charge, इसके पास क्या क्या काम है, क्या क्या काम इसको सौंपे गए हैं। तो पहला तो क्या है कि इनको प्लानिंग करने का काम सौंपा गया, फिर प्रमोशन का काम सौंपा गया, फिर ऑर्गेनाइज करना है, और फिर उसी काम को जो प्लान किया उसको इम्प्लीमेंट करना है डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स को, जिससे कि डेवलपमेंट हो सके खादी और जो भी विलेज इंडस्ट्रीज़ है उनका, जो कि रूरल एरियाज़ के अंदर प्रेजेंट है, है ना। और ये कोऑर्डिनेट करती हैं डिफरेंट डिफरेंट एजेंसी के द्वारा, और जिससे रूरल डेवलपमेंट ज़्यादा बढ़ सके। ये किसके अंडर में काम करती है, हमने पहले ही पढ़ा था, एम एस एम ई के अंडर में काम करती है, यानी कि ministry of micro small and medium enterprises के अंडर में ये काम करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक रहेगा माली हिल बॉक्साइट माइन। यहाँ पे विलेजर्स रेसिस्ट कर रहे हैं, मना कर रहे हैं प्रोजेक्ट को चालू करने से। ये कह रहे हैं ओडिशा गवर्नमेंट को कि आप हिंदलको कंपनी की जो माइनिंग लीज है उसको एक्सटेंड मत कीजिए। और ये क्यों कह रहे हैं तो पूरा मैटर यहाँ पे देखते हैं। Ahead of Odisha State Pollution Control Board's hearing on environment clearance of Mali Parvat bauxite mining lease. तो ये जो एनवायरनमेंट क्लियरेंस की जो अभी हियरिंग होनी है उससे पहले ही वहाँ के जो लोकल पीपल्स हैं उन्होंने प्रोटेस्ट स्टार्ट कर दिया कि हम नहीं चाहते कि ये जो लीज़ है ये आगे बढ़ाई जाए, इसको परमानेंटली कैंसिल करना चाहिए कि यहाँ पे जो माली पर्वत के अंदर बॉक्साइट माइनिंग की जो लीज़ है, बॉक्साइट को निकाला जाता है, उसको बैन करना चाहिए, यहाँ से कोई कुछ नहीं निकालेगा। इनका इशू क्या है, तो इशू के लिए देखो इसको स्टार्ट करते हैं 2003 से, है ना। The opposition to the mining activities in Mali Parvat date backs to 2003। 2003 से पहले का ये मसला है जहाँ पे पब्लिक हियरिंग ऑर्गेनाइज करवाई गई थी ओडिशा की जो स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है उसके द्वारा, किस वास्ते, एनवायरमेंटल क्लियरेंस के वास्ते।
After a lease was granted to Hindalco in 2007, 2007 में हिंडाल्को कंपनी को लीज मिल गई वहाँ से बॉक्साइट निकालने के लिए। लेकिन विलेजर्स का, वहाँ के जो नागरिक हैं, जो गाँव वाले हैं, उनका क्या मुद्दा था, उनका क्या कहना था कि जो उनकी जो बातें हैं, जो उनके ऑब्जेक्शंस थे, उनको प्रोजेक्ट के मद्देनज़र रखते हुए इग्नोर किया गया, गवर्नमेंट ने उनकी बातों को नहीं माना। और जो एक्टिविस्ट थे उनका क्या कहना है कि जो कंपनी की एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट रिपोर्ट थी उसके अंदर क्या मेंशन किया कंपनी ने कि माली पर्वत के ऊपर किसी भी तरह की कोई वाटर बॉडी नहीं है, ठीक है, कोई वाटर चैनल नहीं है जहाँ से पानी आता हो। लेकिन यहाँ के जो रीजनल गाँव वाले हैं ना, जो वहाँ पे रहते हैं, वो क्या आर्ग्यू कहते हैं कि इस पर्वत के ऊपर 36 पेरिनियल स्ट्रीम्स हैं जहाँ से पूरे साल पानी आता रहता है और वही इकलौता मात्र स्रोत है गाँव वालों के लिए जिस पानी से वो खेती-बाड़ी करते हैं, साथ ही वो ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए भी इस पानी को यूज़ करते हैं। और यहाँ पे अगर माइनिंग ऐसे ही चलती रही तो ये 36 के 36 जितने भी स्रोत हैं ना, ये ख़त्म हो जाएंगे। और यही कारण है कि ये चाहते हैं कि यहाँ पे बॉक्साइट माइनिंग को कैंसिल कर देना चाहिए। लेकिन 2011 तक company fail to carry out mining, 2011 तक वो माइनिंग कर नहीं पाए। लेकिन जैसे उनका एनवायरमेंटल क्लियरेंस एक्सपायर हो गया, लेकिन उसके बाद भी क्या है ना, 2012 से 14 तक वो इलीगली इसको बिना क्लियरेंस को रिन्यू करवाए हुए वहाँ पे माइनिंग करते रहे। The industry has got a fresh lease for 50 years for which public hearing was necessitated. तो अभी कंपनी को क्या है ना, 50 साल के लिए इसकी लीज मिल रही है, लेकिन उससे पहले एक पब्लिक हियरिंग करवाना यहाँ पे अनिवार्य है, ज़रूरी है। ऐसा क्यों है, पूरा देखते हैं। What is environment impact assessment, ये होता क्या है? वैसे तो देखो, एनवायरनमेंट है तो पर्यावरण से रिलेटेड है, इम्पैक्ट मतलब उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उसकी असेसमेंट रिपोर्ट बनानी है कि जो आप वहाँ पे प्रोजेक्ट लगाने वाले हो ना, तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा वहाँ के लोकल जितने भी फ्लोरा एंड फोना है, वहाँ का जो भी हिली एरिया, फॉरेस्ट एरिया है, वहाँ के लोग हैं, उसके ऊपर उनका क्या प्रभाव पड़ सकता है इन फ्यूचर, इसका एक प्रिडिक्शन लगाया जाता है, अनुमान लगा के ये रिपोर्ट बनाई जाती है। और ये ज़रूरी भी है अंडर एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर में। प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले क्या होती है, स्क्रीनिंग होती है कि कितना इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, किस टाइप की डेवलपमेंट वहाँ पे की जाएगी, लोकेशन क्या होगी प्रोजेक्ट की, डेवलपमेंट की, और बाद में देखा जाता है कि एनवायरनमेंट क्लियरेंस के लिए क्या-क्या वहाँ पे रिक्वायरमेंट होगा। Scoping is a process of detailing the term of reference of EIA, यानी कि एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट की क्या-क्या टर्म्स होंगी। That is the main issue और the problem in the development of a project. अब बात करते देखो इम्पैक्ट प्रिडिक्शन के अंदर क्या-क्या इन्वॉल्व होगा कि मैपिंग की जाएगी वहाँ के एनवायरमेंटल कॉन्सिक्वेंसेस की, कि भाई यहाँ पे क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं और अगर ये प्रॉब्लम हमारे आगे अड़ रही है तो इसका सॉल्यूशन क्या होना चाहिए, इसका अल्टरनेटिव क्या होना चाहिए, ये सब उस रिपोर्ट के अंदर एक अनुमान लगाया जाता है। और जब ये पूरी रिपोर्ट बन जाती है उस टाइम पे वहाँ की जो पब्लिक है ठीक है, वहाँ के जो भी लोग हैं, विलेजर्स हैं, उनको इन्फॉर्म किया जाता है और उनसे कंसल्ट किया जाता है इस डेवलपमेंट से रिलेटेड। और जब ये कंसल्टेशन होता है, उनको सारा कुछ समझाया जाता है, तो वहाँ पे वो अपने भी कुछ विचार रखते हैं और उनके कुछ ऑब्जेक्शंस हो तो उनको भी सुनवाई होनी चाहिए। और लोगों का यही कहना है कि जो लास्ट टाइम ऐसा हुआ था तब भी इनकी बातों को इग्नोर किया गया था और अब आप फिर से 50 साल के लिए लीज दे रहे हैं ना, तो वो काफ़ी गलत है। अब देखते हैं व्हाट इज़ बॉक्साइट। बॉक्साइट है क्या? बॉक्साइट एक और है किसका? एल्यूमिनियम का। It is it is a rock consisting mainly of hydrated aluminium oxide. तो जो यहाँ पे जो आ, क्या कहते हैं ना, एल्यूमिनियम ऑक्साइड है ना, वो हाइड्रेटेड फॉर्म के अंदर मिलती है रॉक्स में। The deposit of bauxite are mainly associated with laterites and occur as a capping on hills. Hilly area या प्लेट्यूज के अंदर ही बेसिकली ये पाया जाता है। और बॉक्साइट का प्राइमरी यूज़ कहाँ पे होता है? एल्यूमिनियम प्रोसेस के अंदर, जहाँ पे एल्यूमिनियम को हम निकालते हैं। कौन सी प्रोसेस के थ्रू? बेयर प्रोसेस के थ्रू। उस टाइम पे बॉक्साइट का यूज़ होता है। तो मतलब अगर हमको एल्यूमिनियम ज़्यादा चाहिए तो हमको बॉक्साइट की भी ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। इसी वजह से इसकी वर्ल्ड के अंदर डिमांड बढ़ती ही जा रही है। अब बात करते हैं वर्ल्ड के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन की। रिजर्व की 2015 का जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो पूरे वर्ल्ड के अंदर 30 बिलियन टन बॉक्साइट मौजूद है, जो कि गुनिया के अंदर कितना है? पिचहत्तर पच्चीस परसेंट है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर 20 परसेंट, वियतनाम 12, ब्राज़ील के अंदर 9 percent, Jamaica 7 percent, Indonesia 4 and China के अंदर 3 परसेंट। लेकिन यहाँ पे देखो दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा है, लेकिन जो प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कौन करता है? ऑस्ट्रेलिया करता है, जिसके अंदर केवल 20 परसेंट है। पूरे वर्ल्ड का जो उनतीस परसेंट शेयर जो प्रोडक्शन का है वो करता है ऑस्ट्रेलिया। फिर 19 परसेंट चाइना। अगर चाइना के अंदर क्वांटिटी देखा जाए तो तीन परसेंट ही है, लेकिन उस तीन परसेंट में भी उन्नीस परसेंट ही निकाल के बेच देता है। गुनिया की बात करें तो एटीन परसेंट, ब्राज़ील टेन परसेंट और INDIA सात परसेंट प्रोड्यूस करता है। अब INDIA की बात करते हैं, INDIA में सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? उड़ीसा के अंदर पाया जाता है। पूरे कंट्री का सौ परसेंट में से इक्यावन परसेंट केवल उड़ीसा के अंदर ही आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आंध्र प्रदेश सोलह, गुजरात नौ, झारखंड छः, महाराष्ट्र पाँच और मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ मिला के चार चार परसेंट ईच को मिल जाता है। ठीक है, प्रोडक्शन की बात करें तो इन टर्म ऑफ प्रोडक्शन 2020 के अंदर उड़ीसा ने 11 परसेंट अपना टोटल आउटपुट दिया था। उसके बाद में गुजरात में से 9 परसेंट निकाला गया था और झारखंड से छः परसेंट। नेक्स्ट टॉपिक होगा हमारा जल्लीकट्टू से रिलेटेड। जो यहाँ की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच है सुप्रीम कोर्ट की, उन्होंने एक अपना फैसला क्या कर दिया, आरक्षित कर लिया, रिजर्व कर लिया है जल्लीकट्टू से रिलेटेड। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या था ना कि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने तमिलनाडु लॉ के अंदर जल्लीकट्टू को क्लेम किया है कि एक बुल टैमिंग स्पोर्ट है जो कि एक कल्चरल हेरिटेज है स्टेट का। ठीक है, इस वजह से उसको प्रोटेक्ट किया गया था आर्टिकल 29 के क्लोज 1 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। और लोगों का यहाँ पे कहना है कि ये जो यहाँ पे क्या है ना, बुल टैमिंग एक तरह से आ, बोल सकते हैं कि भाई यहाँ पे एनिमल का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, है ना, उसके साथ गलत हो रहा है और ये सब नहीं होना चाहिए। तो इसी के ऑब्जेक्शन में पिटीशन यहाँ पे डाली गई थी। अब देखते हैं what is Jallikattu. Jallikattu is a traditional sports that is popular in India in Indian state और तमिलनाडु। तमिलनाडु के अंदर सबसे ज़्यादा खेला जाता है जल्लीकट्टू। तो यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे एक बुल को छोड़ दिया जाता है ओपन ग्राउंड के अंदर, और यहाँ पे ये जितने भी डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स आपको दिख रहा होगा, ये येलो कलर की टी शर्ट है तो मतलब ये एक ग्रुप होगा, ये पिंक लाइट पिंक में है तो ये एक अलग ग्रुप होगा। और यहाँ पे कंपटीशन क्या होता है, जो ये बुल की जो पीठ है ना, इसके ऊपर बैठना होता है और जो सबसे ज़्यादा टाइम तक इसके ऊपर स्टेबल रह पाता है तो वही ग्रुप आई थिंक जीत जाता है। The sports involve releasing a wild bull into the crowd of people. जो लोगों की भीड़ है उसके अंदर एक वाइल्ड बुल को छोड़ दिया जाता है। And the participants attempt to grab the bull's hump. जो ये बुल की जो हम्प है इसको ग्रैब करने की कोशिश करते हैं और फिर इसके ऊपर राइड करने की कोशिश कर सक करते हैं जितना ज़्यादा देर ये उस पर हो सके, है ना। फिर वो अटेम्प्ट करते हैं कि इस बुल को अंडर कंट्रोल में लेके आया जाए। ये सेलिब्रेट किया जाता है जनवरी महीने के अंदर during Tamil Nadu Tamil harvest festival Pongal. Pongal के फेस्टिवल के टाइम पे ये खेला जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। What are the associated concern? यहाँ पे कंसर्न क्या है? The primary question involves whether Jallikattu should be granted constitutional protection as a collective cultural right under twenty article twenty nine clause one. तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या अराइज होता है कि क्या हमको जल्लीकट्टू को कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करनी चाहिए एज ए कल्चरल राइट, है ना, जो आर्टिकल 29 के अंडर में आता है। और आर्टिकल 29 का क्लोज 1 क्या है, हमारा एक फंडामेंटल राइट है जो कि पार्ट 3 के अंदर प्रेजेंट है कॉन्स्टिट्यूशन के, जहाँ पे बात की गई है to protect the educational and cultural right of the citizen. तो तमिलनाडु के जितने भी सिटीजन हैं उनका ये एक तरह से कल्चर है जो पुराने समय से चलता आ रहा है और इसी के अंडर में इसको प्रोटेक्ट करने की वहाँ की गवर्नमेंट बात कर रही है कि हमारा कल्चरल स्पोर्ट्स है, इसको हम आर्टिकल 29 के अंडर में प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। तो यहीं पे आ, सुप्रीम कोर्ट आ जाता है कि वहाँ पे सुनवाई चलती है क्या हमें इसको अंडर आर्टिकल 29 रखना चाहिए या नहीं। The court examine if the law perpetuate the cruelty to the animal. तो यहाँ पे कोर्ट क्या एग्जामिन करता है कि यहाँ पे किसी भी तरह से क्रुएल्टी तो नहीं हो रही है एनिमल के साथ में, और were actually means to ensure that the survival and wellbeing of the native breed of the bulls. और यहाँ पे एक चीज़ और भी देखने वाली बनती है कि जो ये ब्रीड है ना बुल्स की, वहाँ की नेटिव ब्रीड है और इसको सर्वाइव करवाने के लिए हमको क्या कदम उठाने चाहिए। अगर इस तरह के गेम होते रहेंगे जहाँ पे एक स्पेसिफिक ब्रीड को लेके आया जाता है, तो देखो इस गेम को अगर फ्यूचर में भी आपको खेलते रहना है तो आप उस ब्रीड को भी बचा के रखेंगे। तो क्या हम उनके संरक्षण के लिए इसको अलाउ करें या फिर इसको ये देखते हुए कि भाई यहाँ पे किसी एनिमल के साथ क्रुएल्टी हो रही है तो उसको देखते हुए इसको बैन कर देना चाहिए। तो इसी के ऊपर एक 5 जज की बेंच आ, ये मतलब जो क्वेश्चंस था, ठीक है, इसके ऊपर वो हियरिंग कर रही थी और जो उन्होंने अपना जो फैसला है वो रिजर्व कर लिया है। और यहाँ पे क्या है ना, अ, अ, जो फाइव जज की बेंच थी, heard the parties on whether the new Jallikattu law was relatable to article 48 of the constitution which urged the state to endeavour to organise agriculture and animal husbandry on modern and scientific line. तो 48 क्या कहता है आर्टिकल के अंदर, यहाँ पे क्या स्टेट अर्ज कर रही है कि वो ऑर्गेनाइज कर सकती है एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री को किसी भी मॉडर्न और साइंटिफिक लाइंस के ऊपर। तो वहाँ पे भी क्या ये, अ, सही बैठता है या नहीं बैठता, तो इस चीज़ को भी जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है वो अपने ध्यान में रखते हुए अपना शायद फैसला सुनाने वाली है। The constitutional bench also looked into whether the Jallikattu and bullock cart race law of Karnataka, Maharashtra would actually subserve the objective of the prevention to of the cruelty of animal under protect prevention of cruelty to animal act of 1960। तो यहाँ पे साथ ही साथ देखो जल्लीकट्टू के साथ एक बुल कार्ट रेस भी होती है, जहाँ पे, अ, बुल के पीछे ये एक कार्ट लगा दिया जाता है, फिर वहाँ पे रेस करवाई जाती है कि कौन आगे निकलेगा, है ना। ये देखा जाता है बेसिकली कर्नाटका और महाराष्ट्र में भी। तो उसको भी साथ ही साथ यहाँ पे, अ, कोर्ट लेके चल रहा है कि उसका फैसला क्या करना चाहिए, उसको भी, अ, हमको प्रिवेंशन की कैटेगरी में डाल देना चाहिए या फिर उसको भी अलाउ करना चाहिए। What are the associated legal intervention? 2011 के अंदर सेंटर ने ऐड किया था बुल को लिस्ट ऑफ एनिमल्स में, जिसकी ट्रेनिंग और एग्जीबिशन को प्रोहिबिट कर दिया था कि आप उसकी ना तो ट्रेनिंग कर सकते ना उसको कहीं पे एग्जीबिट कर सकते। सुप्रीम कोर्ट ने बैन कर दिया था जल्लीकट्टू को थ्रू ए जजमेंट इन मई 2014, 2014 के अंदर in Animal Welfare Board of India versus Nagaraja case on the ground of cruelty to the animal. जो animal the cruelty of the animal act 1990 के अधीन में सुप्रीम कोर्ट ने 2014 के अंदर जल्लीकट्टू को बैन कर दिया गया था। और ये कौन सा केस था? ये केस था Animal Welfare Board of India versus Nagaraja case. 2018 के अंदर Supreme Court referred the Jallikattu case to the constitution bench whether it is a pending now. मतलब उसके बाद 2018 में ये फिर से केस उठा और फिर, अ, जो सुप्रीम कोर्ट है इसने इस केस को अपने कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को सौंप दिया और जहाँ पे अभी तक ये पेंडिंग पड़ा हुआ है। The bone of the content is to prevention of the cruelty to the animal and prevention to the cruelty animal rules 2017 which reopened the gate for the conduct of popular bull taming sport in the name of culture and tradition despite 2014 ban by the Supreme Court. देखो 2014 के अंदर जल्लीकट्टू के ऊपर काफ़ी बवाल हुआ था तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पे बैन भी लगा दिया था, लेकिन फिर जो तमिलनाडु गवर्नमेंट है वो अपना एक नया, अ, रूल लेके आई जिसको क्या बोलते थे ये, बुल टैमिंग स्पोर्ट के नाम से इसको नाम दिया गया और फिर से इसको आर्टिकल 29 के अंदर में ऐड करके ये प्रोटेक्ट करना चाह रहे थे, उस वजह से ये फिर से केस उठ के आ गया था। What is the position in other states for the similar sport? Karnataka too passed a law to save a similar sport called it Kambala. Kambala sports को बचाने के लिए वो भी ऐसा ही कुछ अपना एक नया लॉ लेके आए। Except in Tamil Nadu and Karnataka where bull taming and racing continue to be organised. These sports remain banned in all the other states including Andhra Pradesh, Punjab, Maharashtra due to 2014 ban on order from the Supreme Court. देखो 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने इस पे बैन लगा दिया था, उसके बाद आंध्र प्रदेश, पंजाब, महाराष्ट्र में ये गेम नहीं खेला जा रहा था। लेकिन बैन लगने के बावजूद भी तमिलनाडु और कर्नाटका ऐसी स्टेट हैं जो अपना अपना कानून लेके आए, है ना। कर्नाटका ने इसको कंबाला नाम दे दिया और तमिलनाडु ने इसको दूसरी कैटेगरी में ही रख दिया, नाम ही बदल दिया, बुल टाइमिंग स्पोर्ट रख दिया और इसको फिर से स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ पे एक तरह से देखा जाए तो कोर्ट का उल्लंघन ही मैं मानता हूँ कि भाई ऐसा नहीं करना चाहिए। इस वजह से दोबारा से सुप्रीम कोर्ट ने ये बैन केस पूरा कॉन्स्टिट्यूशन बेंच को दे दिया। अब बात करते हैं रणजी ट्रॉफी के बारे में, ठीक है, जो कि फ़िलहाल अभी चल रही है। तेरह दिसंबर 2022 से स्टार्ट हो गई थी, 20 फरवरी 2023 को ख़त्म हो जाएगी। The Ranji Trophy founded by the Board of Control Cricket in India, यानी कि बीसीसीआई के द्वारा इसको फाउंडे फाउंड किया गया था, स्टार्ट किया गया था। And was name after one of the India's first test cricketer. Bharat के पहले टेस्ट क्रिकेटर के नाम पे इसका नाम रखा गया रंजीत सिंह जी, जो कि खेलते थे इंग्लैंड के लिए और सुसेक्स के लिए। Ranjit Singh ji known as the father of Indian cricketer, इनको फादर ऑफ इंडियन क्रिकेटर के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन रियलिटी में ये कभी भी भारत की ओर से नहीं खेले। इन्होंने एक गेम भी आज तक भारत की INDIA की तरफ से नहीं खेला। Largely regional in nature, Ranji Trophy can be assumed up as a domestic first class cricket series played by various regional teams against one another. तो देखो, एक तो होता है इंटरनेशनल लेवल पे जो हमारी टीम INDIA खेलती है, है ना, लेकिन जो डोमेस्टिक लेवल पे ये आ, उसी के लेवल का आप मान सकते हो जो हमारी कंट्री के लिए गेम खेलते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है ना, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स की रीजनल टीम्स यहाँ पे आके खेलती हैं। The series was announced in 1934, 1934 के अंदर सीरीज़ को अनाउंस किया गया। And the initial fixture took place in 1934 to 5, 1934-35 के अंदर इसको फिर से मतलब पूरी तरह से स्टार्ट किया गया। महाराजा भूपिंदर सिंह और पटियाला इन्होंने डोनेट किया था ट्रॉफी को।
The Ranji Trophy has gained vast popularity over the years, तो साल ब साल काफ़ी पॉपुलर होती जा रही है। In many modern times have achieved a similar status like county cricket, जो कि इंग्लैंड के अंदर भी एक ऐसा ही गेम है जिसको किस नाम से जाना जाता है, काउंटी क्रिकेट। जैसे हमारे यहाँ पे रणजी है तो उसी तरह से ये भी काफ़ी सिमिलर स्टेटस के साथ में उभरता हुआ आ रहा है। और आपको पता होगा काफ़ी INDIA के ऐसे बड़े-बड़े खिलाड़ी हैं जो खेल चुके हैं, वो भी कहाँ से निकल के आए हैं, वो भी रणजी ट्रॉफी खेल के ही वहाँ पे पहुँचे। One of the most distinguished feature of this series is that apart from regional cricket boards, जो रीजनल क्रिकेट बोर्ड्स है लाइक वेरियस स्टेट्स के, उनके अलावा यहाँ पे गवर्नमेंट की टीम्स भी आके टूर्नामेंट के अंदर पार्ट लेती हैं। लाइक रेलवे टीम हो गई और डिफरेंट डिफरेंट गवर्नमेंट की जो एंटिटीज़ है उनके प्लेयर्स भी यहाँ पे आके गेम खेलते हैं। इन रणजी ट्रॉफी 2022-23 करीबन 135 मैचेस यहाँ पे होने हैं, जिनको 32 टीम्स के अंदर डिवाइड कर दिया गया है और 4 ग्रुप यहाँ पे बांट दिए गए। लास्ट ईयर का ट्रॉफी जीता था मध्य प्रदेश ने। What are the other domestic cricket tournament, तो रणजी की तरह ही और कौन से कौन सी ट्रॉफीज यहाँ पे खेली जाती है INDIA के अंदर। फिर उसके अंदर आती है दुलीप ट्रॉफी, जिसको कुमार श्री दुलीप सिंह जी ऑफ नावनगर, जो कि इस इनके नाम से ये काफ़ी प्रचलित है, उन्हीं के नाम पे इसका नाम रखा गया है। Duleep Trophy is a domestic first class cricket competition in India whose first edition was played in 1961 to 62। उन्नीस सौ इकसठ बासठ के अंदर इसका पहला क्या है ना एडिशन खेला गया था। फिर बात करते हैं विजय हजारे ट्रॉफी के बारे में। Vijay Hazare Trophy is a limited overs domestic competition, मतलब यहाँ पे ओवर्स काफ़ी लिमिटेड होते हैं, जहाँ पे डिफरेंट स्टेट टीम्स आके गेम खेलती हैं, आपस में कंपटीशन करती हैं। और इसका नाम किसके नाम पे पड़ा था, इंडियन बैट्समैन विजय हजारे के नाम पे। फिर बात करते हैं देवदार ट्रॉफी के बारे में। Deodhar Trophy is a list A domestic 50 over competition, 50 over का कंपटीशन मैच होता है जो कि हर साल खेला जाता है और पहली बार स्टार्ट हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर के अंदर। फिर बात करते हैं ईरानी कप की। On completion of 25 year of Ranji Trophy championship, जैसे ही 25 साल पूरे हुए रणजी ट्रॉफी चैंपियनशिप के, तो बीसीसीआई ने ईरानी कप को क्या करा, इनॉग्रेट किया, इसको स्टार्ट किया in the name of Z R Irani in 1960। 1960 के अंदर जेड आर ईरानी के नाम से इसको स्टार्ट किया गया था। ईरानी के cup see a match annually between Ranji Trophy champions of the preceding year and the rest of the Indian team. तो ईरानी कप के अंदर कौन होता है, जिस टीम ने रणजी ट्रॉफी जीती है, ठीक है, उनका मैच होता है किसके साथ में, rest of the Indian team के साथ में। करते हैं सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के बारे में। इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया था 2008-9 के अंदर। The Syed Mushtaq Ali Trophy is a 2020 cricket match, ये एक 2020 डोमेस्टिक क्रिकेट मैच चैंपियनशिप है जो कि ऑर्गेनाइज की करवाई जाती है बीसीसीआई के द्वारा, है ना, among the team from Ranji Trophy. जो रणजी ट्रॉफी की टीम्स होती हैं उन्हीं के बीच में इस मैच को करवाया जाता है।
तो ये थी हमारी आज की क्लास। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। देखो कई बच्चे वीडियोस देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो भाई थोड़ा सा आप भी सपोर्ट दिखाइए, मैं भी मेहनत कर रहा हूँ और साथ इसको आगे बढ़ाएंगे। और आपका कोई सुझाव सजेशन हो तो कमेंट सेक्शन में भी आप बता सकते हैं, और अदरवाइज़ आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं मेरी Telegram आईडी पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और इस क्लास की पीडीएफ भी आप वहां से ले सकते हैं। तब तक मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक thank you, have a nice day.